How to split screen in Infinix Note 11s Free Fire Edition. So guys, अगर आपने इस Infinix Note 11s Free Fire Edition वाले स्मार्टफोन को परचेज़ किया है या परचेज़ करने का सोच रहे हैं तो ऐसे में आपको ए, इसके इस स्मार्टफोन के एक यूज़फुल फीचर के बारे में पता जो होना चाहिए जो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है और आपको बहुत ज़्यादा यूज़ में आ सकता है like split screen feature. Split screen basically ये एक फीचर है स्मार्टफोन का जो आपको अलाउ करता है एक ही साथ में दो दो एप्लीकेशन को ओपन करके यूज़ करने का, यानी कि आप एक ही स्मार्टफोन में दो दो एप्लीकेशन को एक साथ ओपन करके यूज़ कर सकते हो। And it's kind of completely amazing. I like this feature very much of this smartphone. वैसे जो स्मार्ट फीचर है आपको infinix Note 11 में भी देखने को मिलेगा। मैंने लास्ट टाइम बताया था कि Note 11 में स्क्रीन को स्प्लिट कैसे करना है और आज बारी है इस Infinix Note 11s Free Fire Edition में। वैसे तो ये जो स्मार्टफोन है आपको इस टाइप के बॉक्स में देखने को मिलेगा और ये है इस स्मार्टफोन का पूरा का पूरा स्पेसिफिकेशन। तो इसमें जो प्रोसेसर आता है जी नाइन्टी सिक्स का प्रोसेसर आता है मीडियाटेक का, यानी कि ये कम्प्लीटली हार्डकोर एक गेमिंग स्मार्टफोन है जो आपको गेमिंग के मामले में बेटर रिजल्ट प्रोवाइड करेगा। और साथ ही साथ इसमें जो कैमरा आता है ये कम्प्लीटली एक वाइड एंगल कैमरा जो आपको क्वालिटी के मामले में अच्छा खासे इम्प्रूवमेंट यहाँ पे मिलेगा। एंड then उसके बाद 33 वॉट का अल्ट्रा फास्ट चार्जर है। तो इसका चार्जिंग टेस्ट का रिलेटेड मैंने टॉपिक कवर किया है, एक बार आप जाइए वीडियो सेक्शन में चेक इट आउट कर सकते हैं। नियरली ये एक घंटा 20 मिनट में ज़ीरो टू हंड्रेड परसेंट पूरा चार्ज हो जाता है। मैंने डिटेल में बताया है, एक बार आप जाके चेक कर दें। और ये मेड इन इंडिया का प्रोडक्ट है। तो इस स्मार्टफोन का जो प्राइस है वो है नियरली सोलह हज़ार रुपये और ये आपको फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल मिल जाएगा। इसका एक और वेरिएंट है सिक्स जी बी रैम का, लेकिन सिक्स जी बी रैम से ज़्यादा better eight G B RAM होगा बिकॉज स्मूथनेस आपको ज़्यादा मिलेगा। एक हज़ार रुपये बस आपका ऐड होगा, लेकिन स्मूथनेस आपको बेटर मिलेगा और लॉन्ग टर्म बेसिस पे भी ये स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगा। सो टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक पॉइंट यहाँ पर मैं ऐड करना चाहता हूँ। ये जो चैनल है मेरा कंप्लीटली ब्रांड न्यू चैनल है, तो अभी मुझे आप लोगों के सपोर्ट की ज़रूरत है। तो अगर आपको मेरे टॉपिक्स एंड मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, साथ ही साथ आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक मैंने वीडियो के डाउन साइड में दिया है, but don't forget to subscribe the channel if you like my content. So now let's come to the main point. तो Split Screen बेसिकली ये एक फीचर है जो बहुत ही कम स्मार्टफोन्स में देखने को मिलेगा, लेकिन अगर आपके पास टेक्नो के या इन्फिनिक्स के स्मार्टफोन्स है तो ये फीचर आपको पहले देखने मिलेगा। तो इसे अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले दो एप्लीकेशन को पिक करना है जिसे आप यूज़ करना चाहते हो एक साथ। तो यहाँ पे मैं दो एप्लीकेशन पिक करूँगा, पहला होगा यूट्यूब और उसके बाद एप्लीकेशन को क्लोज नहीं करना है, इसे बैकग्राउंड में चालू रखना है। तो इसके लिए मिडल का बटन आपको प्रेस करना है ताकि ये एप्लीकेशन बैकग्राउंड में चालू रहे। उसके बाद एक और एप्लीकेशन पिक करना है, तो यहाँ पर मैं पिक करूँगा लेट्स से एग्जांपल गूगल का ये एप्लीकेशन पिक करूँगा। ये गूगल एप्लीकेशन है, इसे ओपन किया, दैट्स इट. सो नाउ अब यहाँ पर दोनों एप्लीकेशन मैंने पिक किया। तो अभी यहाँ पे इसके लिए डायरेक्टली आपको रिसेंट ऐप में जाना है और यहाँ पर बैकग्राउंड में आपको दोनों एप्लीकेशन मिल जाएंगे। अब यहाँ पर Split Screen फीचर को अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए ये जो ऊपर के साइड में ये डबल विंडो का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर टैप करना है। उसके बाद नीचे के साइड में यहाँ पर भी डबल विंडो दिख रहा है, इस पर भी टैप करना है। टैप करने के बाद ऊपर की तरफ है यूट्यूब एप्लीकेशन और नीचे की तरफ है गूगल एप्लीकेशन। बस अप्लाई हो चुका है। और इसे और अच्छे से इसका एडवांटेजेस लेने के लिए आपको अपना जो स्मार्टफोन है उसको रोटेट कर देना है यहाँ से, तो ऑटोमेटिकली ये जो है Split Screen हो जाएगा। तो लेफ्ट साइड में है यूट्यूब एप्लीकेशन और राइट साइड में है गूगल एप्लीकेशन। तो आप यूट्यूब पर वीडियो वॉच करते करते राइट साइड में गूगल पर आप एप्लीकेशन यानी कि कुछ भी सर्च कर सकते हो। दैट्स इट. और ये दोनों सेम वैसे ही काम करता है जैसे सिंगली ये दोनों एप्लीकेशन काम करता है। अगर मैं इसको इस लेट्स एग्जांपल मैं इसे प्ले करता हूँ एक रैंडम सा वीडियो, तो ये यहाँ पर वीडियो प्ले चालू है और साथ ही साथ मैं यहाँ पर कुछ सर्च भी कर सकता हूँ। सो है ना कम्प्लीटली अमेजिंग। और अगर आपको इसे क्लोज करना है तो आप क्लोज भी कर सकते हो लाइक दिस. और अगर आपको ये पूरा फीचर बंद करना है तो आपको इसको ये जो बीच में लाइन दिख रहा है इसको ऊपर की तरफ खींच लेना है या तो फिर इसको नीचे की तरफ खींच लेना है और ऑटोमेटिकली ये जो Split Screen का फीचर है ये बंद हो जाएगा यहाँ पर। एंड देन इसके बाद you are ready to go और ये नॉर्मली तरीके से वर्कआउट करेगा। इट्स कंप्लीटली अमेजिंग. अब यहाँ पर ये तो रही सिर्फ नॉर्मल एप्लीकेशन के बाद। आप नॉर्मल एप्लीकेशन के साथ साथ गेमिंग एप्लीकेशन को भी इजीली स्प्लिट कर सकते हैं। ये एप्लीकेशन आपको अलाउ करता है। तो लेट्स एग्जांपल यहाँ पर मैंने वैसे को ज़्यादा गेमिंग एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया, तो यहाँ पे मैंने दो गेम किया है, पबजी न्यू स्टेट और बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया। तो ये दोनों एप्लीकेशन को मैं स्प्लिट करूँगा। तो सबसे पहले यहाँ पर इन बैटल ग्राउंड मोबाइल एप्लीकेशन को मैंने ओपन किया, तो ये एप्लीकेशन यहाँ पर रन कर रहा है, तो इसको क्लोज किया। अब उसके बाद ओपन करूँगा पबजी न्यू स्टेट, तो ये भी एप्लीकेशन ओपन हो रहा है। तो अभी दोनों एप्लीकेशन को मैंने ओपन किया, पबजी न्यू स्टेट और बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया। तो अभी यहाँ पर मैं इस दोनों को स्प्लिट करना चाहता हूँ, तो इसके लिए मैं विंडो के ऑप्शन पे टैप करूँगा।
ये विंडो के ऑप्शन पे टैप किया एंड उसके बाद यहाँ पर बीजीएमआई पे। तो अभी दोनों एप्लीकेशन यहाँ पर गेम ओपन कर रहे हैं, लेकिन एक छोटा सा प्रॉब्लम आपको यहाँ पर हो सकता है कि पहली बात तो दोनों ही एप्लीकेशन वैसे इजीली स्प्लिटेड तो हो जाएंगे, आप दोनों एप्लीकेशन को स्प्लिट कर सकते हो, लेकिन आ, आपको यहाँ पर हैंग का प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है बिकॉज दोनों एप्लीकेशन कम्प्लीटली हार्डकोर एप्लीकेशन है, राइट। तो आप वैसे गेम प्ले कर पाओगे लेकिन आपका मोबाइल ज़्यादा गर्म होगा, तो ऐसे में हीटिंग का इश्यू बहुत फेस करना पड़ सकता है। बीजीएमआई गेम को जब आप ओपन करोगे तो वो आपको ऐसे लुक में देखने मिलेगा और पबजी न्यू स्टेट का आपको पूरा स्क्रीन देखने मिलेगा, लेकिन बीजीएमआई के केसेस में आपको जो लुक है वो ऐसे ही देखने मिलेगा, like this. So that's it. और उसके बाद अगर आपको इसे क्लोज करना है, अभी गेमिंग लोडिंग के लिए ज़्यादा टाइम ले रहा है तो इसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट करूँगा नहीं आप, लेकिन आपको देख सकते हो दोनों गेम प्ले हो रही है, राइट, दोनों प्रोसेस में। अगर आप क्लोज करना है तो फिर से आपको ऐसे ऊपर की तरफ खींच लेना है या तो नीचे की तरफ खींच लेना है, तो ऑटोमेटिकली जो Split Screen है वो बंद हो जाएगा। उसके बाद बैकग्राउंड से एप्लीकेशन को क्लीन कर देना है। अब ये रही कि गेमिंग एप्लीकेशन और नॉर्मल एप्लीकेशन को स्प्लिट कैसे करके यूज़ करना है। अब सबसे ती-, तीसरी जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर कि आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन सा एप्लीकेशन सपोर्ट करता है, कौन सा एप्लीकेशन सपोर्ट नहीं करता, बिकॉज यहाँ पर ये Split Screen मोबाइल में दिख रहा है, लेकिन ऐसा है कि ये जो फीचर है ये सारे एप्लीकेशन में सपोर्ट नहीं करता है। कुछ एप्लीकेशन में सपोर्ट करता है तो कुछ एप्लीकेशन में ये Split Screen सपोर्ट नहीं करता है। कैसे आप आइडेंटिफाई करेंगे कौन, कि कौन सा एप्लीकेशन Split Screen को सपोर्ट करता है? तो इसे आइडेंटिफाई करने का सिंपल सा तरीका है। लेट्स एग्जांपल जैसे कि ये गूगल प्ले स्टोर है, गूगल प्ले स्टोर यानी कि जो भी एप्लीकेशन आप ओपन करो और जो भी एप्लीकेशन में आपको ऊपर की तरफ ये विंडो का अगर आपको ऑप्शन दिखे टॉप राइट साइड में, दैट मीन्स वो एप्लीकेशन Split Screen को सपोर्ट करता है। और जो एप्लीकेशन में आपको ऊपर की तरफ ये विंडो का ऑप्शन ना दिखे, दैट मीन्स वो एप्लीकेशन Split Screen को सपोर्ट नहीं करता है। ये ऑप्शन अगर नहीं दिखा तो समझ लेना वो एप्लीकेशन सपोर्ट नहीं करेगा। जो एप्लीकेशन में ऑप्शन दिखा वही सपोर्ट करेगा। इससे आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक लास्ट टाइम मैं एक और एप्लीकेशन को स्प्लिट करके दिखाता हूँ ताकि आपको कंफर्टेबली पता चल जाए। तो यहाँ पर मैं अभी पिक करूँगा गूगल क्रोम ब्राउज़र। तो गूगल क्रोम ब्राउज़र को मैंने पिक किया, तो इसको मैं होम पेज पे आता हूँ।
और देन उसके बाद यहाँ पर अभी सेकेंड एप्लीकेशन क्लिक करूँगा फिर से गूगल प्ले स्टोर। अभी दोनों एप्लीकेशन को स्प्लिट करूँगा तो फिर से ऑप्शन पे गया, राइट विंडो, यहाँ पर भी window, and now that's it. तो Split Screen अप्लाई हो चुका है दोनों ही एप्लीकेशन में। लेकिन मेक श्योर अपने मोबाइल को आप रोटेट करना ना भूलिए, बिकॉज ये ऐसे में ज़्यादा आपको बेटर रिजल्ट प्रोवाइड करेगा। So that's all about. I hope like this information guys. और ये एक सिंपल सा तरीका है इस Infinix Note 11S Free Fire Edition में स्क्रीन को स्प्लिट करके यूज़ करने का। आई होप ये आपको सिंपल सा जो प्रोसेस समझ में आया होगा। बट फिर भी अगर आपको कुछ भी क्वेरी या कुछ भी डाउट्स होता है इस फीचर के रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपको टॉपिक पसंद आया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ ही साथ आप इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। क्वेरी होगा तो भी और नॉर्मल एक्टिविटी को देखने के लिए तो भी। वैसे तो स्मार्टफोन्स में कई सारे ऐसे फीचर्स हैं, तो अगर आप जानना चाहते हैं कि और क्या-क्या फीचर्स हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ज़्यादा रिक्वेस्ट आएगी तो मैं टॉपिक ज़रूर कवर करूँगा। और ये स्मार्टफोन अगर आपको परचेस करना है तो आपको ये ईजिली फ्लिपकार्ट पर मिल जाएगा सोलह से पंद्रह हज़ार रुपये के रेंज में, आप जाके इसे परचेस कर सकते हैं। So thank you.